नमस्कार किसान भाइयों, आज इस वीडियो में अपन देखेंगे सेंट्रल ब्यूरो ऑफ नारकोटिक्स के द्वारा जो अफीम पट्टे किसानों को जारी किए जा रहे हैं, इस वर्ष जो पंद्रह सोलह हज़ार नए पट्टे जारी होंगे, उनको आवेदन करना पड़ेगा पोर्टल पर जो पहले कर चुके हैं। जैसे पिछले साल जिन्होंने खेती करी है और ऑनलाइन आवेदन किया है, ये पोर्टल पिछले साल ही स्टार्ट हुआ था तो उसके तो डेटा, पुराने किसानों के डेटा तो किसानों के जो भी डेटा है वो पोर्टल पे अवेलेबल है। उसमें कोई चेंजेस करना चाहते हैं तो ठीक है, वो अपनी आईडी पासवर्ड से कर सकते हैं, उसको अलग से आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है। और जिन किसानों को नए पट्टे जारी होंगे वो इस पोर्टल पे जाएंगे और मेन्यू बार में जाके लॉगिन एज ए रजिस्टर में जाएंगे और ओपियम कल्टीवेशन लाइसेंस जो दिख रहा है farmer, farmer में आपको रजिस्टर पे जाना पड़ेगा। रजिस्टर पे जाने के बाद इसमें name, email ID, mobile number, captcha code जो नीचे दिख रहा है, स्मॉल कैपिटल का ध्यान रखते हुए ओटीपी जनरेट करके इसको सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद में <coughs> आपको जो एक टेम्परेरी रेफरेंस आईडी प्राप्त होगी, उसको यहाँ पर या ईमेल एड्रेस जो आपने डाला है उससे पासवर्ड ईमेल पे भी प्राप्त होंगे और मोबाइल पे भी मैसेज मिलेगा, ये टेम्परेरी पासवर्ड और टेम्परेरी आईडी। वो आईडी फर्दर फ्यूचर भी आपको काम देगी। इसके माध्यम से आप पोर्टल पे लॉगिन करेंगे। लॉगिन करके सारी डिटेल एक एक करके आपको अपनी पोर्टल पे डालनी पड़ेगी। ये ऐसे आपको एक मैसेज प्राप्त होगा, इसमें रेफरेंस आईडी रहेगी जिसको कि मैंने ब्लर कर दिया है और पासवर्ड रहेंगे, उनको आपको पोर्टल पे डालना पड़ेगा। उसके बाद में, उसके बाद में जो है आपको एक एक करके डिटेल भरनी पड़ेगी। कल्टीवेटर का नाम भरना पड़ेगा, उनके जो भी किसान हैं उसका नाम आधार कार्ड से और उसके फादर का नाम, फिर ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, ये सब पहले अपन ने जो लॉगिन साइनअप में डाले हैं वही रहेंगे। फिर आपको एक फ़ोटो आपको अपलोड करनी पड़ेगी। जो भी इसमें क्राइटेरिया रहेगा, बीस के बी, तीस के बी, उसको आप ऑनलाइन चाहे तो रिसाइज कर सकते हैं। जैसे फ़ोटो खींचते हैं मोबाइल में दो एम बी का फ़ोटो आ गया, कंप्रेस करने के लिए ऑनलाइन कंप्रेस कर ले। फिर एड्रेस भरना पड़ेगा। उसके बाद में एड्रेस में आपको जैसे पूरा पूरा बताना पड़ेगा कौन सा राज्य है, स्टेट है, कौन सा डिस्ट्रिक्ट है, कौन सा डिवीज़न है, और डिवीज़न के अलावा फिर तहसील कौन सी है, विलेज, पिन कोड, खसरा नंबर, जिसमें आप अगर एक से ज़्यादा खसरा नंबर है, जैसे पॉलिसी में जैसा बताया गया है कि प्लॉट एक होना चाहिए, खसरे एक से ज़्यादा हो सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल दो खसरे नंबर पास पास आ रहे हैं और एक खसरे में आपका पूरा प्लॉट नहीं आ रहा है तो दूसरा खसरा नंबर, तीसरा, चौथा, पांचवा, चाहे जितने खसरे नंबर आप ले सकते हो। तो वो जो खसरे नंबर जितने भी होंगे वो इसमें आपको डालने हैं। उसके बाद में आपको इसमें बैंक डिटेल भरनी है। बैंक डिटेल भी आपको भरना पड़ेगा। बैंक का नाम, जिसमें कि आप जब फसल को नारकोटिक्स तोल केंद्र पर सरकार को देंगे, चाहे cps का हो, चाहे फिर गम वाला लॉन्चिंग पद्धति से चीरा लगाने वाली पद्धति, लूणी चीरनी से हो, उसका जो पेमेंट है 90 परसेंट पेमेंट लूणी चीरनी के माध्यम से जो अफीम सरकार को केंद्र तौल पर तोलते हैं, उसका पेमेंट विद इन एक या दो दिन में आपको हो जाता है। उसके लिए आपको ऑनलाइन ये IFSC code, bank account number, branch और एक पासबुक का फ़ोटो बढ़िया पीडीएफ बना के जो पोर्टल में जो मांगा है वो करके आपको इसमें सेट करना रहेगा। उसके बाद में आपको कल्टीवेटर की कि भाई किसान ज़िंदा है या मर गया है, जैसे नया पट्टा जारी हो रहा है, मान लो जिसके नाम पे पूर्व में पट्टा था वो ज़िंदा है तो ठीक है, नहीं है तो फिर उसको डेड या डिजीज़ या जो भी है उसमें लिखना पड़ेगा। कहाँ तक पढ़ा लिखा है किसान, लिटरेट है कि अनलिटरेट है, वो सब भरना है। कितने हेक्टेयर में आप पात्र हो लाइसेंस के, कि दस आरी का है तो ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो, अब ये हेक्टेयर में होती है सौ आरी, तो अपन उसमें दस आरी का पट्टा मिल रहा है तो दस ज़ीरो पॉइंट वन लिखना है आपको। रेजिडेंशियल स्टेटस आपको दिखाना पड़ेगा कि भाई आप इंडियन हो, कहाँ से हो, फिजिकली फिट हो, ऑक्यूपेशन रेगुलर एग्रीकल्चर है तो रेगुलर एग्रीकल्चर आप इसमें सेलेक्ट कर लें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके बाद में आपको अपना आधार कार्ड, वो आधार नंबर आपको डालने पड़ेंगे। एक आईडी प्रूफ के तौर पे बनती कोशिश में आधार कार्ड अपलोड करें तो आधार कार्ड सेलेक्ट करके उसके आईडी आधार कार्ड के ऊपर जो नंबर प्रिंट है वो डालना है। उसके बाद में आधार कार्ड को अपलोड कर देना है। और ये वॉयलेशन वगैरह तो ये ये अगर कोई रूल वॉयलेशन करता है कुछ है तो ये उसका डेटा रहेगा। नामांकन, नामांकित व्यक्ति का विवरण, भाई पोर्टल पे दो नामांकन की स्पेस अवेलेबल है। किसी वाइफ, किसी का वाइफ का नाम डाल सकते हैं या फिर वाइफ नहीं हो तो अपने बेटा बेटियों का नाम डाल सकते हैं। तो ये दो जनों का नामांकन प्रस्तावित रहता है कि भविष्य में अगर किसान अगले फसल वर्ष से पहले अगर वो उसकी दुर्भाग्यपूर्ण मृत्यु हो जाती है तो जो नामांकन में जो नाम रहेंगे परिवार की सहमति से उन दो में से किसी एक के नाम पे पट्टा ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। जो किसान की मृत्यु हो जाती है उसका मृत्यु प्रमाण पत्र वगैरह आपको जिला कार्यालय में जमा कराना पड़ेगा। और उसके ये सारा चीज़ करने के बाद में जैसे ही आप फॉर्म सबमिट करोगे, सबमिट करोगे तो आपको फिर बाद में कुछ समय बाद में आपको एक मैसेज प्राप्त होगा। ये जैसे ऊपर वाला तो टेम्परेरी आईडी पासवर्ड का मैसेज था, ये नीचे वाला जो जैसे नौ बजे मंडे को नौ बजे मतलब ऑनलाइन किया आवेदन, तो ये मंडे को ही जो है चार बज के सत्तावन मिनट पे इसको अप्रूव कर दिया गया है। इसमें समझने वाली बात यह है आपको कि पोर्टल ओपन है, कोई भी आवेदन कर सकता है, लेकिन आपको नहीं करना है, आपका आवेदन रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अगर आप पात्र हैं, पहले सारी पात्रता की शर्तों के हिसाब से आप देख लें, एक बार कार्यालय में संपर्क कर लें, उसके बाद में ही आप आवेदन करना है। जब आपका पट्टा जो है लंबरदार के पास आ जाए तो उसके बाद आपको आवेदन करना है। और ये जैसे अफीम कल्टीवेशन लाइसेंस में टोटल रजिस्ट्रेशन अभी तक हो चुके हैं इस वर्ष 2024 में सत्तावन सौ तिरसठ और टोटल प्रोफाइल रजिस्ट्रेशन पैंतालीस सौ चौदह और तीन सौ छियालीस जो है ये लॉन्चिंग में और एक सौ पचानवे सी पी एस में हुए हैं। ये सारा डेटा एक्सपोर्ट इंपोर्ट लाइसेंस भी इसमें जारी करती है। ये user registration first time PAN based login भी हो सकता है। लंबरदार का अपॉइंटमेंट सरकार करती है। इशू जॉइंट लाइसेंस इशू होता है। केवाईसी प्रोफाइल सबमिट होती है भाई, बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन या फिर आधार से ओटीपी आता है। वो रजिस्ट्रेशन के दौरान जब आधार कार्ड नंबर डालोगे, सेलेक्ट करोगे, ओटीपी आएगा तो आधार रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होने चाहिए, आधार में मोबाइल नंबर लिंक होने चाहिए, अन्यथा आपको फिर जो है अंगूठे लगाने पड़ेंगे। ये मॉर्फो और मंत्रा की हेल्प लेके आप रजिस्ट्रेशन खुद ब खुद कर सकते हो या किसी सीएससी सेंटर पे भी आप नज़दीकी जा सकते हो। जैसे ही आपकी प्रोफाइल अप्रूव्ड होगी, मैंने आपको मैसेज बता दिया है, अप्रूव्ड होगी या रिजेक्ट होगी या फिर क्वेरी आएगी तो उसमें आपको ये स्टेटस मैसेज आपको मिल जाएगा। और grant of licence, application through notify forms, sub inspector cultivation data, ये सब चलेगा। प्रीलिमिनरी वेट होगा, पहले उसकी नपती वगैरह होगी, फिर उसको जो फसल को लिया जाएगा, मेजरमेंट करी जाएगी, उसका वेट होगा, प्रोक्योरमेंट होगा। नब्बे परसेंट पेमेंट बेस्ड ऑन सत्तर डिग्री, आपको जो गम आप सरकार को तोलोगे उसका पेमेंट तुरंत हो जाएगा। और फिर ये dispatch and final opium processing होगी। कितना, कितने टाइप के लाइसेंस इशू किए गए हैं, ये लाइसेंस रजिस्ट्रेशन स्टेटस भी देख सकते हो। और ये सब अलग अलग चीज़ें हैं। कल्टी ओपियम कल्टीवेटर रजिस्ट्रेशन स्टेटस भी आप देख सकते हो, नोटिफिकेशन इस पर आते रहते हैं। इस वीडियो की चाहो तो आप रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में गवर्नमेंट ने एक इंग्लिश में वीडियो डाल रखा है, इसको देख के भी आप हेल्प ले सकते हो। तीन मिनट का वीडियो है और अपना वीडियो हालांकि लंबा हो चुका है, लेकिन आप देख ले।
ये पूरी प्रोसेस रहेगी इसमें, ये पूरा इसमें आपको दे रखा है मोबाइल एप्लीकेशन के माध्यम से भी आप कर सकते हो। 2023 में कितने किसान रजिस्टर हुए थे वो भी अपन इसमें देख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। धन्यवाद किसान भाइयों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को, लाइक करें वीडियो को। तो ये जो 2023 में टोटल रजिस्ट्रेशन एक लाख बीस हज़ार सात सौ तिरालीस हुए थे, उसमें सत्तावन हज़ार जो है cps से, सॉरी लॉन्चिंग से थे और उनपचास हज़ार चार सौ पचपन cps के लाइसेंसधारी थे। तो ये सारे डेटा यहाँ अवेलेबल रहते हैं, यहीं से देख के जो है वीडियो में हम बताते हैं कि कितने लाइसेंस मिले हैं, तो अंदाजन कितना उनको डोडा मिला होगा, अफीम मिली होगी, ये सब चीज़ें। या एग्जैक्ट डेटा भी यहाँ पर रहता है। देखो एग्जैक्ट डेटा यहाँ दे रखा है इन्होंने कितना, जैसे ये year wise type wise licence issue कितने हुए, year wise production and अफीम टेंडर रिपोर्टेड, ये सारे रिसोर्सेज वगैरह सब ऑनलाइन वेबसाइट पे अवेलेबल है। आपको खाली समझने की ज़रूरत है। धन्यवाद।